हेलो फ्रेंड्स, मैं भावना आपका स्वागत करती हूँ मेरे YouTube channel Bhavna's kitchen and recipes में। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गर्मियों में पसंद किए जाने milkshake की रेसिपी, जो टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं milkshake. वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर मैंने चार से पाँच Strawberry ली थी, जिसे मैंने धोकर कट कर लिया है और एक चम्मच मैंने इसमें चीनी ऐड की है। यहाँ पर मैंने डेढ़ केले लिए थे, जिसके मैंने राउंड कट कर लिए हैं और तीन बादाम और आधा चम्मच इसमें चीनी ऐड की है। यहाँ पर मैंने एक सेब लिया था बड़ा सा, आधा चम्मच इसमें चीनी ऐड की है, दो काजू और तीन इलायची के दाने मैंने इसमें छील कर डाले हैं। दो यहाँ पर मैंने चीकू लिए थे, तीन इसमें काजू ऐड किया है और आधा चम्मच इसमें चीनी ऐड की है। चार से पाँच मैंने यहाँ पर बादाम लिए थे, जिसे मैंने स्लाइसेस में कट कर लिए है गार्निशिंग के लिए। और थोड़े से यहाँ पर मैंने काजू लिए हैं दो से चार और थोड़ी सी किशमिश ली है दो से चार, इसे भी मैंने garnish के लिए कट किया है। आइए बनाते हैं milkshake. यहाँ पर मैंने एक मिक्सर जार ले लिया है, जिसमें मैं केले ऐड कर रही हूँ, चीनी और बादाम ऐड करके इसमें मैं अब दो कप ठंडा milk ऐड करूँगी। फिर इसे हमें ढक्कन ढक के मिक्सी में अच्छे से चला लेना है। केले का milkshake हमारा बन चुका है, बहुत ही बढ़िया सा बनकर रेडी हुआ है ये। आइए अब इसे ग्लास में निकाल लेंगे। आपकी milkshake को ज़रूर बनाइएगा इस गर्मियों में। अब हम इसे साइड में रख देंगे। अब बनाएंगे chiku milkshake. इसके लिए भी मैं यहाँ एक मिक्सी जार ले रही हूँ, जिसमें मैंने चीकू, काजू और चीनी को ऐड कर दिया है। दो कप ठंडा milk ऐड किया है। इसे भी ढक्कन ढक के मिक्सचर में अच्छे से चला लेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है चीकू का milkshake, आप इसे भी ज़रूर बनाइएगा। बढ़िया सा बनकर तैयार हुआ है। अब इसे भी हम एक ग्लास में निकाल लेंगे। चीकू मीठे थे, इसीलिए मैंने इसमें आधा चम्मच चीनी ऐड की थी। आप चीनी अपने हिसाब से क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। चीकू के milkshake को अब हम साइड में रख देंगे और बनाएंगे सेब का milkshake. अब एक मिक्सी जार में मैंने सेब को ऐड कर लिया है, चीनी और काजू भी इसमें ऐड किए हैं। इसमें भी मैं दो कप ठंडा milk ऐड करूँगी और इसे भी हमें अच्छे से चला लेना है मिक्सचर में। इसके छिलके मैंने नहीं उतारे हैं ताकि इसका कलर अच्छा आए। सेब का milkshake हमारा रेडी हो चुका है। अब मैं इसे भी एक गिलास में निकाल लूँगी। ड्राई फ्रूट इसमें इसीलिए डाले हैं ताकि इसकी क्रंचीनेस से इसका स्वाद और भी बढ़ जाए। आप ये milkshake भी ज़रूर ट्राई करिएगा। अब बनाएंगे Strawberry milkshake. इसके लिए भी मैंने इसमें Strawberry और चीनी को ऐड कर दिया है और दो कप इसमें भी मैं ठंडा milk ऐड करूँगी। इसे भी हमें मिक्सी जार में अच्छे से चला लेना है। क्योंकि Strawberry खट्टी थी इसीलिए मैंने इसमें चीनी एक चम्मच ऐड की है। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से और ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। Strawberry milkshake भी हमारा बनकर रेडी है। इसे भी मैं एक गिलास में निकाल लूँगी।
ड्राई फ्रूट्स और फ्रूट्स के छोटे टुकड़ों के क्रंचीनेस से milkshake बहुत ही बढ़िया लगता है। चारों milkshake हमारे बनकर रेडी है। आप इस milkshake को गर्मियों में ज़रूर ट्राई करिएगा और बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अब हम इसे garnish करेंगे कटे हुए badam, kaju और kismis से। अगर आपको मेरे रेसिपी के वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप मेरे चैनल को ज़रूर Subscribe करिएगा और पास में रहे बेल आइकॉन पर क्लिक करिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप पा सके। बहुत जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. और हाँ, इस गर्मियों में मेरे वाले milkshake बनाना ना भूलें। Thank you for watching.